रेस्टोरेंट की तो चिकन Malai Tikka काफ़ी टेस्टी लगती है तो आज इसे घर पे बनाते हैं काफ़ी इजी तरीके से, जो खाने में तो टेस्टी लगेगी ही, देखने में भी अच्छी लगेगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। तो चलिए घर पे ट्राई करते हैं इसे बनाना। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता, Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। चिकन Malai Tikka के लिए मैं 500 ग्राम चिकन ली हूँ जो बोनलेस है। इसे एक से डेढ़ इंच के करीब क्यूब्स में काट ली हूँ। इसे अच्छे से वॉश करने के बाद किचन टॉवल से ड्राई कर ली हूँ। तो Malai Tikka बनाने के लिए चिकन को सबसे पहले मैरिनेट करना होता है, तो चलिए फटाफट से इसे मैरिनेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ हंग कर्ड, यानी पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं है और ये चार चम्मच के करीब है। यदि आपकी दही पानी वाली है तो पानी निकाल करके तभी डालें। अब Malai Tikka बन रही है और मलाई ना पड़े तो इसमें आप क्रीम भी डाल सकते हैं या फिर फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं चार चम्मच ही क्रीम डाली हूँ। अब इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च और साथ ही एक चम्मच हरे धनिए के पत्ते को क्रश कर ली हूँ, उसे डाली हूँ। तीखा वैसे जितना पसंद हो उतनी हरी मिर्च का इस्तेमाल करें। साथ ही इसमें हाफ लेमन जूस ऐड कर रही हूँ। सारा रस इसमें निचोड़ दूँगी। वन टीस्पून गार्लिक पेस्ट और हाफ टी स्पून जिंजर पेस्ट डालना है। हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और half teaspoon black pepper भी डालना है। अब इसमें नमक डाल रही हूँ, नमक स्वाद अनुसार डालें। ऐसे मैं एक छोटी चम्मच नमक डाली हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छे से चिकन में मिक्स कर देना है। बस मैरिनेशन में ही इसका टाइम लगता है, यानी सारे सामान मैरिनेशन के टाइम में ही डाल देना है और इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। अब देखिएगा तभी झटपट से बन जाएगा, बिल्कुल आसान है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए इसे छोड़ देना है टू आवर्स के लिए या फिर उससे ज़्यादा टाइम के लिए भी छोड़ सकते हैं। दो घंटा रेस्ट करने के बाद ये चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच ऑयल और साथ ही वन एंड हाफ चम्मच कॉर्नफ्लावर और इन सबको अच्छे से फिर से चिकन में मिक्स कर देना है। अब चिकन के एक एक पीसेस को इस स्क्यूअर्स में डाल देना है। चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुका है, जिससे ये सॉफ्ट हो गया तो ये आसानी से चला जा रहा है।
चिकन के सारे पीसेस को इस स्क्यूअर में सेट कर ली हूँ। अब चलते हैं इसे रोस्ट करने के प्रोसेस में। तो मैं रोस्ट करूँगी इस पैन में। पैन में मैं एक चम्मच तेल डाली हूँ और साथ ही इसमें मैं बटर डाल रही हूँ। बटर जले नहीं, इसलिए तेल डाली हूँ स्टार्टिंग में। अब बटर को अच्छे से पैन में स्प्रेड कर लूँगी। बटर के मेल्ट होते ही अब इसमें चिकन रख दूँगी। पैन में जितना चिकन आए उतना ही रखना है, भरना नहीं है, वरना ये अच्छे से ग्रिल नहीं हो पाएगा। दो मिनट तक हाई फ्लेम में पकाने के बाद अब इसे फ्लिप कर देंगे एक एक करके। देखिए इसमें कितने अच्छे से ग्रिल मार्क्स आना स्टार्ट हो चुका है। अब इसे कवर करके पकाएँगे और गैस का फ्लेम लो पे रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। तो सात मिनट हो चुका, लीड हटाकर चेक की हूँ। ग्रिल मार्क्स देखिए अच्छी तरह से आ चुका है, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इस पैन में सारा चिकन के पीसेस नहीं आया था एक बार में, तो मैं दूसरा बैच भी इसी में ग्रिल करने वाली हूँ। तो पहला बैच सारे निकालने के बाद इसी ऑयल में मैं दूसरा बैच भी ग्रिल कर लूँगी। दूसरा बैच भी ग्रिल करने का सेम प्रोसेस है। पहले गैस का फ्लेम हाई पे रखकर इसे अच्छी तरह से ग्रिल कर लूँगी। दो मिनट के बाद इसे फ्लिप कर देना है और कवर करके पकाना है पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे। सात मिनट के लगभग हो चुका। कवर हटाकर चेक की तो दोनों तरफ से अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ चुका है और चिकन भी अच्छे से कुक हो चुका है। लेकिन इसमें कुछ कमी है। जब हम घर पे कुछ ग्रिल करते हैं तो तवे पे या फिर ओवन में तो वो तंदूर वाला फ्लेवर नहीं आ पाता है, स्मोकी स्मोकी। तो उसका भी एक उपाय है, सारे चिकन जो हमारा पक चुका है पहले भी, तो सारे को तवे में एडजस्ट कर लेंगे। तो इस चिकन में चारकोल फ्लेवर डालना है तो चारकोल को अच्छी तरह से गैस में गर्म कर लेंगे ताकि ये अच्छे से गर्म हो जाए। ये कोयला अच्छे से गर्म हो चुका है। अब पैन के बीच में रखूँगी कटोरी स्टील की और ये चारकोल जो गर्म हो चुका है इसे इस कटोरी के बीच में डाल दूँगी और साथ ही ऊपर से डालूँगी घी। अब ऊपर से लीड लगा दूँगी। कुछ मिनटों के लिए कवर करके रखना है ताकि इसमें चारकोल का फ्लेवर आ जाए, बिल्कुल बारबेक्यू नेशन जैसा। दो मिनट हो चुका था, इसकी कवर हटाई तो इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। तो अब ये कटोरी को डिस्कार्ड कर दूँगी और ग्रिल चिकन की प्लेटिंग कर लूँगी। चिकन की चाहे जितनी भी बैचेस को ग्रिल करें, लास्ट में चारकोल फ्लेवर ज़रूर दें, इससे इसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो आपने देखा कितनी आसानी से घर पर तवे पे ही Malai Chicken Tikka रेडी हो गया। वो भी बिना किसी बारबेक्यू के, बिना चारकोल के धुआँ के बिना ही। इस चिकन को मैं चारों तरफ़ से दिखा रही हूँ। देखिए ये कितने अच्छे तरह से ग्रिल हुआ है। इसमें ग्रिल मार्क्स देखिए, ये परफेक्ट तरीके से कुक हो चुका है। तो आपने देखा कितने आसान तरीके से घर पर ही बना सकते हैं Malai Chicken Tikka. मेरी रेसिपी यदि आप सभी को पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मेरे इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।